तो डेल्टा अगर नॉन जीरो है तो सिस्टम का यूनिक सॉल्यूशन आएगा, वो पार्ट सबसे आसान है। दिक्कत तब आती है जब इस तरह का सवाल आता है कि find the value of lambda such that the given system has a unique solution, sorry such that the given solution has given system has infinite solution और NOSOLUTION। इस टाइप का सवाल जब भी देखो घबराना बिल्कुल मत, आंख मीच के सबसे पहला काम करना कि डेल्टा को कर देना जीरो। डेल्टा को जीरो करते ही लैम्डा की कुछ ना कुछ वैल्यू जरूर आ जाएगी। उस वैल्यू को आप गिवन सिस्टम ऑफ इक्वेशन में डाल के चेक करना कि क्या हो रहा है। डेल्टा को जीरो करना, डेल्टा को जीरो करने से लैम्डा की कुछ ना कुछ वैल्यू आएगी। अब उस वैल्यू पे पता नहीं है कि जीरो सॉल्यूशन आने वाले हैं या इनफाइनाइट सॉल्यूशन आने वाले हैं। यहीं पे सबसे ज्यादा दिक्कत आती है बच्चों को, किसी डेल्टा को जीरो तो कर दिया, लैम्डा की वैल्यू तो आ गई, पता नहीं चल रहा है कि इस वैल्यू पे जीरो सॉल्यूशन आएंगे या इनफाइनाइट सॉल्यूशन आएंगे। बच्चे कोशिश करते हैं delta x, delta y, delta z निकाल लूं, कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है। बहुत ही सिंपल डायरेक्ट तरीका बता रहा हूं, ध्यान से समझना। डेल्टा को जीरो किया आपने, लैम्डा की कुछ ना कुछ वैल्यू आई। अच्छा, डेल्टा को जीरो करने का मतलब n1 vector, n2 vector और n3 vector कोप्लेनर होंगे। तो इनके कोप्लेनर होने पर इन तीनों प्लेन की क्या-क्या पोजीशन बन सकती है वो देखते हैं अपन। आपने क्या किया, आपने डेल्टा को जीरो किया और लैम्डा की वैल्यू को गिवन इक्वेशन में पुट कर दिया। पुट करने के बाद हो सकता है कि डेल्टा की वैल्यू डालते ही आपको दिख जाए कि तीनों प्लेन तो पैरेलल आ रहे हैं। ये खुली आंखों से दिख जाएगा, बड़े आराम से दिख जाएगा। जैसे लैम्डा की वैल्यू डालोगे, तीनों अगर पैरेलल होंगे तो बड़े आराम से आपको दिख जाएगा, और तीनों अगर पैरेलल होंगे तो very clearly and very easily we can say that the system will have NOSOLUTION. या फिर अच्छा, इस केस में आपको दिख रहा होगा n1 vector, n2 vector और n3 vector कोप्लेनर है। या फिर आपने डेल्टा को जीरो किया, लैम्डा की वैल्यू आई, उस लैम्डा की वैल्यू को आपने गिवन सिस्टम में डाला, डालते ही आपको पहचान में आया कि दो प्लेन तो पैरेलल हैं, तीसरा प्लेन कट कर रहा है। ये भी आपको खुली आंखों से दिख जाएगा, दो प्लेन पैरेलल। जैसे ही आपको दो प्लेन पैरेलल दिख जाए, तीसरे को चेक करने की जरूरत ही नहीं है। जैसे ही दो प्लेन पैरेलल दिख जाए, आंख मीच के बोल देना कि सिस्टम का कोई भी सॉल्यूशन नहीं आने वाला है। इस केस में आपको दिख रहा होगा n1, n2, n3 इसी प्लेन में लाई कर रहे हैं, कोप्लेनर है, इसलिए डेल्टा जीरो आया है। या फिर डेल्टा को जीरो किया, लैम्डा की वैल्यू निकाल के जो भी वैल्यू आई उसको ओरिजिनल इक्वेशन में डाला, डाल के देखने में लगा कि दो प्लेन तो सेम बन गए, दो प्लेन सेम बन गए, तीसरा उनको इंटरसेक्ट कर रहा है। ये भी बड़ा आसान केस है। ये जो इनकी लाइन ऑफ इंटरसेक्शन आ रही है इसके अलोंग आ गए इनफाइनाइट सॉल्यूशन।
क्या कर रहे थे अपन, डेल्टा को जीरो किया था, लैम्डा की कुछ वैल्यू आई थी, वो लैम्डा की वैल्यू आपको ओरिजिनल सिस्टम में डाल के देखनी है कि कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा है, ऐसा तो नहीं हो रहा है, ऐसा तो नहीं हो रहा है। ये तीनों केस तो आपको खुली आंखों से दिख जाएंगे। अगर इनमें से कुछ भी आपको दिखाई नहीं दे रहा है, यानी कि कोई भी दो प्लेन ना तो आपको कोइंसिडेंट होते हुए दिख रहे हैं, ना ही कोई दो प्लेन पैरेलल होते हुए दिख रहे हैं, तब सबसे ज्यादा दिक्कत आती है ये पहचानने में कि इनफाइनाइट सॉल्यूशन आएंगे या जीरो सॉल्यूशन आएंगे। उस केस में आपको क्या करना है, बहुत सिंपल मेथड बता रहा हूं, ध्यान से देखना। मान लिया कि लैम्डा की वैल्यू डालने पर अपन को ये तीनों केस पहचान में नहीं आ रहे हैं, तो आप एक सिंपल सा काम करना, किसी भी एक प्लेन को लैम्डा वन टाइम्स पहला प्लेन प्लस लैम्डा टू टाइम्स दूसरा प्लेन लिख देना। ऐसा करने के बाद x और y का कोफिशिएंट कंपेयर कर लेना। कंपेयर करोगे तो दो इक्वेशन बनेगी लैम्डा वन और लैम्डा टू में। उसको सॉल्व करने पर लैम्डा वन और लैम्डा टू की वैल्यू आ जाएगी। उन वैल्यूज के हिसाब से z का कोफिशिएंट कंपेयर करना और कांस्टेंट टर्म को कंपेयर करना। इस लैम्डा वन और लैम्डा टू की वैल्यू पर अगर ये दोनों भी आपस में मैच हो जाते हैं तो सिस्टम इनफाइनाइट सॉल्यूशन देगा। सोचो क्यों? क्योंकि अगर ये इक्वेशन सेटिस्फाई हो गई, इसका मतलब बन गया family of plane. Family of plane का मतलब जहां से P1 और P2 एक दूसरे को काट रहे थे, उसी लाइन ऑफ इंटरसेक्शन से P3 भी पास हो रहा है। इसका मतलब बनेंगे इनफाइनाइट सॉल्यूशन। लेकिन अगर लैम्डा वन और लैम्डा टू की वैल्यू निकालने के बाद या तो z के कोफिशिएंट में दिक्कत आए या फिर कांस्टेंट टर्म में दिक्कत आए, यानी ये वाले राइट हैंड और लेफ्ट हैंड में मैच ना हो रहे हो, आंख मीच के बोल देना NOSOLUTION। क्यों? क्योंकि अगर ये दोनों कंपेयर नहीं हो रहे, इसका मतलब ये फैमिली ऑफ प्लेन नहीं बन रहा है। फैमिली ऑफ प्लेन अगर नहीं बन रहा है तो P1 और P2 जो एक दूसरे को काट रहे थे, P3 अब इनके लाइन ऑफ इंटरसेक्शन से पास ना होकर थोड़ा सा साइड से पास हो रहा है। तभी तो देखो ना, N1, N2 और N3 तो कोप्लेनर आ रहे हैं, लेकिन ये वाली इक्वेशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है, इसका मतलब फैमिली ऑफ प्लेन नहीं है, यानी कि तीसरा प्लेन इनके इंटरसेक्शन से पास ना होकर साइड से पास हो रहा है। दिख रहा होगा आपको, आने वाला है NOSOLUTION। कितना आसान है। डेल्टा को जीरो किया, लैम्डा की वैल्यू निकाली, लैम्डा की वैल्यू को ओरिजिनल इक्वेशंस में पुट किया, पुट किया तो अगर कोई पैरेलल प्लेन या कोइंसिडेंट प्लेन है तो बिना कुछ किए आपको पहचान में आ जाएगा कि सॉल्यूशन है या इनफाइनाइट सॉल्यूशन है।
अगर पुट करने पर पहचान में नहीं आ रहा है तो ये वाली इक्वेशन लिखना, एक्स और वाई के कोफिशिएंट या कोई भी दो कोफिशिएंट कंपेयर करके लैम्डा वन लैम्डा टू निकालना, उन वैल्यूज पे बचे हुए कोफिशिएंट भी कंपेयर हो जाएं, इसका मतलब फैमिली ऑफ प्लेन है, फैमिली ऑफ प्लेन है तो इनफाइनाइट सॉल्यूशन है। अगर कोई एक आध कोफिशिएंट कंपेयर नहीं हो रहा है इसका मतलब फैमिली ऑफ प्लेन नहीं है, लेकिन still N one N two N three coplanar है, यानी कि तीसरा प्लेन यहां से पास ना होकर कुछ नीचे से ऊपर से दाएं से बाएं से पास हो रहा है, सिस्टम के आएंगे NOSOLUTION। एक क्वेश्चन करके दिखाता हूं, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। तो क्वेश्चन ये है कि गिवन सिस्टम ऑफ इक्वेशन दे रखा है आपको, उसमें एक वेरिएबल है लैम्डा, आपको कहा है कि लैम्डा की वैल्यू निकालो ताकि सिस्टम का यूनिक सॉल्यूशन आए, NOSOLUTION आए और इनफाइनाइट सॉल्यूशन आए। आंख मीच के सबसे पहला काम क्या करना है, डेल्टा निकालना है। डेल्टा निकालते हैं जरा। डेल्टा बना वन माइनस, ये बना six two minus four, four minus lambda, four minus lambda. Delta की वैल्यू आ गई four minus lambda. Delta is equal to four minus lambda. इसको साइड में लिख लेता हूं और इस वाले पोर्शन को मैं मिटा देता हूं। सबसे आसान पार्ट कौन सा, यूनिक सॉल्यूशन कब आएगा? यूनिक सॉल्यूशन आएगा जब लैम्डा चार के बराबर ना हो। चार के अलावा कुछ भी ले लो, डेल्टा नॉन जीरो आ जाएगा, नॉन जीरो आते ही यूनिक सॉल्यूशन आ जाएगा, खत्म बात। दिक्कत इसी में आती है कि लैम्डा अगर चार हुआ तो पता नहीं NOSOLUTION आएगा, पता नहीं इनफाइनाइट सॉल्यूशन आएगा। क्या तरीका बताया मैंने, लैम्डा की वैल्यू को गिवन इक्वेशन में डाल दो। डालते हैं जरा, तो डालने पर बन रहा है x equal to one, one minus three two four one minus one six minus five three. दिख रहा है कि लैम्डा को टू डालने पर कोई भी प्लेन, कोई भी दो प्लेन आपस में ना तो पैरेलल बनते हुए दिख रहे हैं ना ही कोइंसिडेंट बनते हुए दिख रहे हैं। तो अपन क्या करें, अपन मान लेते हैं कि P3 is equal to lambda one times P one plus lambda two times P two. P three क्या है, P3 है वन माइनस थ्री टू और माइनस सेवन। पूरी इक्वेशन लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ कोफिशिएंट कंपेयर करने हैं। तो P3 कोफिशिएंट लिख लिया अपन ने। अच्छा ये ध्यान रखना कि कांस्टेंट टर्म या तो सारी राइट में हो या सारी लेफ्ट में हो। P3 कोफिशिएंट लिख लिए equal to lambda one times P one के कोफिशिएंट, सॉरी ये P1 के लिख लिया अपन ने, कोई बात नहीं। P3 के कोफिशिएंट हैं सिक्स माइनस फाइव थ्री और one is equal to lambda one times P one के कोफिशिएंट वन माइनस थ्री टू और minus seven plus lambda two times P two के coefficient four one minus one and minus five. X के कोफिशिएंट कंपेयर कर रहा हूं, यहां पे x का कोफिशिएंट सिक्स, वहां पर lambda one plus four lambda two. Y का कोफिशिएंट यहां पे माइनस फाइव, यहां पर minus three lambda one plus lambda two. इन दोनों को सॉल्व करके लैम्डा वन लैम्डा टू निकालना है। तो एक काम करते हैं, इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं थ्री से, ये बन गया एटीन, ये बन गया थ्री लैम्डा वन, ये बन गया ट्वेल्व लैम्डा टू। दोनों को ऐड करूं तो eighteen minus fifteen thirteen, thirteen, lambda two की वैल्यू आई वन, लैम्डा टू को वन डाला तो लैम्डा वन की वैल्यू आ गई टू। बड़ा आराम से लैम्डा वन लैम्डा टू निकल गया। अब चेक करते हैं जरा z का कोफिशिएंट सेम बन रहा है क्या। Z का कोफिशिएंट यहाँ पे थ्री, यहाँ पे two lambda one minus lambda two, two lambda one यानी फोर, लैम्डा टू वन यानी कि थ्री इक्वल टू थ्री आ रहा है। Z का कोफिशिएंट तो कंपेयर हो रहा है। कांस्टेंट टर्म यहां से आई वन, यहां से आई minus seven lambda one minus five lambda two. Lambda one lambda two दोनों पॉजिटिव है, यहां डालूंगा तो यहां वन आ रहा है और यहां पे कुछ नेगेटिव क्वांटिटी आ रही है। बोथ आर नॉट इक्वल, दोनों इक्वल नहीं है। इसका मतलब फैमिली ऑफ प्लेन वाली कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है, यानी कि तीसरा प्लेन यहां से पास ना होकर कुछ साइड से पास हो रहा है, साइड से पास हो रहा है तो बड़े आराम से दिख रहा है कि सिस्टम का कोई सॉल्यूशन नहीं आएगा। यानी कि NOSOLUTION कब होगा, जब लैम्डा की वैल्यू फोर होगी। यानी सिस्टम का इनफाइनाइट सॉल्यूशन कब आएगा, इनफाइनाइट सॉल्यूशन कभी भी नहीं आएगा। चार लेने पे तो NOSOLUTION आ जाएगा, नॉट इक्वल टू चार लेने पे यूनिक सॉल्यूशन आ जाएगा। इनफाइनाइट सॉल्यूशन सिस्टम के कभी भी नहीं आ पाएंगे। इतना सिंपल है। Delta x, delta y, delta z कुछ नहीं निकाला मैंने, डेल्टा को जीरो करके जो वैल्यू आई थी उसको पुट किया, पुट करने पे इक्वेशंस बनी। मान लिया कि ये फैमिली ऑफ प्लेन है। अगर फैमिली ऑफ प्लेन की कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है फिर तो ऐसे प्लेन हो रहे होंगे, यानी कि इनफाइनाइट सॉल्यूशन आ रहे होंगे। फैमिली ऑफ प्लेन की कंडीशन सेटिस्फाई नहीं हो रही है, यानी कि NOSOLUTION आ रहा होगा। एक स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीका बता दिया आपने, मैं, मैंने आपको, और इस मेथड को फॉलो करोगे तो सारे क्वेश्चन हो जाएंगे। अगर किसी क्वेश्चन में आपको दिक्कत आ रही हो, पर्टिकुलर क्वेश्चन में ये वाला मेथड लगा के आपको आंसर नहीं आ रहा हो, कमेंट में जरूर लिखना या मुझे व्हाट्सएप या टेलीग्राम के थ्रू क्वेश्चन की फोटो भेज के भेज देना। इस मेथड से मैं आपको क्वेश्चन सॉल्व करके दिखाऊंगा ताकि आपको और क्लैरिटी आ जाए। एक चीज बची है अब, होमोजीनियस सिस्टम ऑफ इक्वेशन।